नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आपका, आपके अपने चैनल अंजली निउस कौन में, मैं हूँ आपकी वही अंजली, उसके हसरत को मेरे दिल में लिखने वाले काश उसको भी मेरी किस्मत में लिखा होता, जी है आपने सही सुरह माज की डेली राशी फल की ब ना होने देना, एक जुगनों ही काफी होता है उजाला करने के लिए, माना की किताबों के बहुत एहमियत है, लेकिन सबक वही याद रहता है, जो वक्त सिखाता है, अपने होसले बुलंद रखेंगे तो किस्मत भी सलाम करेगी, एक नया दिन, नई ताकत और ने विचार के साथ आता है, ज्यान ही वो नीव है, जिस पर सफलता का जंटा लहरा सकता है, जहां तुम हो वही से शुरू करो, जो कुछ भी तुमारे पास है, उसका प्योग करो और वह करो, जो तुम कर सकते हो, जिस तरहां बूंद बूंद से घड़ा भरता है, उसी तरहां रोज थोड थोड़ा पढ़ने से ही सफलता प्राप्त होती है, बिना एक अग्र दिमाग के आप महान कार कर ही नहीं सकते, चात्र के सबसे महत्तपुरण विशेष्टा है कि प्रश्न करना, उन्हें प्रश्न करनी दीजिए, तुम्हें सपने देखने होंगे, तभी तुमारे सपने सच होंगे, समय की बरबादी आपको विनाश की और ले जाती है, इसलिए समय जाया मत कीजिए, जो कटे जाती हैं, उसे उम्र कहते हैं, और जिसे जीते हैं, उसे जिन्दगी कहते हैं, उन बातों की चिंता ना करे जिन पर आपका वश्न नहीं है, अपनी गलती आस्विकारना बहुत बड़ी कला है, और ये कला आप में होनी चाहिए, अगर महांता प्राप्त करना चाहते हो, तो सबसे पहले दूसरों से इजाज़त लेनी बंद कीजिए, और करो वही जो तुम करना चाहते हो पूरे दिल से, सबसे पहले मैं आपको बता दूसरों कि आज आपके लिए भागशाली रंग है, वो रहने वाला है आज का सी ग्रीन, और जो लगी नंबर रहेगा वो रहेगा आज के लिए नंबर पांच, तो सितारी जो है ग्रहन श्यत्र कहते हैं आज के दिन, आपके लिए कुछ ऐसे प संबब है कि आपको परिस्थितियां अपने खिलाब भी लगने लगेंगी, ऐसा भी हो सकता है, अगर थोड़ा सा फोकस करेंगी और विचार करेंगी, तो ऐसा लगेगा कि आपके पक्ष्मी है और आपके लिए ठीक ठाक है, आज तो इसलिए जो है वो मिला जुला रहेगा आपको आज अधात्मिक प्रगती करने के भी बहुत ही अच्छी अफसर मिलते रहेंगे, अपने जीवन में अपने इलावा दूसरों की भलाई करने में भी लगाईएगा, क्योंकि दूसरों की भलाई में ही अपनी भलाई है, भगवान भी खुश होते हैं कुछ समय से आप अपने अंदर अध्भुत बदलाव महसूस कर रहे होंगे, अंदर छिपी हुई प्रथिवा और नॉलेज को पहचाने और इसका अप्योग कीजिए इस समय की कई महन जो है अगर आप करेंगे इस समय में, तो निकट भविश्य में बहुत एच्छे रिजल्ट मिल सकते हैं, जैसा कि आप चाहते हैं लेकिन जादा सोच विचार करने से कई उपलब्दिया हाथ से निकल सकती हैं इसलिए अपने योजनाओं को जल्दी से जल्दी कर्यानवित करने का प्रयास कर दीजे यानि कि जो अपने ये प्रयोजनाओं बना रखी है उन पर काम करना शुरू कर दीजे आज थोड़ा समय अपने लिए जरूर निकालें जैसा कि मैं हमेशा राशी फल में कहती हूँ कि अपने लिए समय निकालना बहुत जरूरी है अपने आने वाले जीवन की रह और लक्ष का निर्धारण तभी कर पाएंगे आप कि आपको क्या करना है और क्या नहीं करना है आज दैविय सैयोग से बहुत कुछ मिलने वाला है अपनी कोशल को जो है आप दूसरों के लिए भलाई के लिए भी लगा सकते हैं आज कहीं न कहीं आप थोड़ी बहुत मायूस दिखते नजर आएंगे लेकिन कोई बात नहीं समय कि चलते चलते आप शाम तक आपका मोड़ बहुती बढ़िया होता नजर आएगा घर में किसी बात को लेकर बहुत इच्छा महॉल बना रहेंगा कोई खुश खबरे भी मिल सकते है पॉजिटिव रवाईय से आपके पेरेंस में आपसे बहुत खुश होंगे आप दूसरों की मदद अवश्य कीजेगा ये आपके लिए बहुती प्लस पाइंट होगा साथी में आज नक्षेतर कह रहे हैं कि पिस्टम से थोड़ी बहुती आज जो है मिले जुले पर नाम देखने को मिल सकते हैं कहीं पर प्लस माइनस हो सकता है आज कहीं को ज़्यादा लाब भी हो सकता है कहीं को कम लाब भी हो सकता है अपने काम के प्रतिव से आपको फोकस बनाए रखना ये ज़्यादा इंपोर्टन है यात्रा भी करनी पर सकती है छोटी मुटी आपको स्टूर्जन की बात करते हैं तो वो आज competition में सफ़ता मिलने की पूरी संभावने बन रही है कुछ लोग test दे चुके हैं उनके लिए जो है बहुत ही अच्छ रिजल्ट देखने को मिलेंगे आगे आये के साथ साथ खर्चों के भी गतिविधियां जो है आपको नजर अंदास नहीं करना है खर्चों पर आपको ध्यान रखना होगा लेकिन कभी-कभी आपके वहम और जद्दीपन की वज़े से किसी के साथ संबंद जो है खराब भी हो सकते है इसलिए अपने सभाव में जो है नरमी बरती है तो जादा अच्छे रिजल्ट और जादा अच्छी कॉंटेक्ट्स आप जल्दी बना सकते हैं बात करते हैं बिजनस और करेड की तो आपके पब्लिक रिलेशन और संपर्क सुत्रयन की कॉंटेक्ट्स अच्छे होने की वज़े से व्यविसाय से रिलेटिद नए अनुबंध आपको मिल सकते हैं इसलिए इन पर अपना ध्यान फोकस जरूर के दें आज इंपोर्ट एक्सपोर्ट से जुड़े जो लोग बिजनस करते हैं उनको अभी मंदा हो सकता है घाटा बढ़ सकता है आज काम में भी आपका मन जादा नहीं लग पाएगा इस्पेशली जो लोग जो आप करते हैं वो जो है आपका ध्यान भटक सकता है आपका बहरी चीजों पर जादा फोकस करेंगे फोकस बनाने के लिए आपको जो है कड़ी महनत भी करने पड़ेगी अगर अपनी काम से संतुष्ट नहीं है तो वो काम करें जिसमें आपको खुशी मिलती है बलकि किसी के बक्यावे में आकर काम मत कीज़ेगा आज का दिन पेमन्ट कलेक्ट करने और मार्केटिंग के लिए बहुत इशुफल दायक है जिन लोगों से आपने पेमन्ट लेनी है उनसे पेमन्ट ले लीजिए मिल जाएगी अगर आप ठेल देंगे तो मुश्किल हो सकते है क्योंकि रुके हुए पेमन्ट मिलने से आर्थ तो चलिए बागे बढ़तें और बात करतें आज के ल fertile life के बारे में तो love life में आज परिवार में कुछ वैचारी का मत्त बैध हो सकता है आपस में विचार नहीं मिल पाएंगे अपने व्यस्ततम समय में से कुछ समय जो है अपने परिवार के लिए निकालिए उनके problems को solve कि ऐसी कौन से चीज है जिसके कारण आपके परिवार में बाथा उत्पन हो रही है साथ में अगर आप प्यार के दलाश में हैं आप में से कुछ लोग तो जड़ी ही आपके जीवन में किसी सोल मेट का आगवन हो सकता है लेकिन इसके लिए आपको मेहनत तो करनी है बढ़ेगे परिजनों के साथ आज बाहर घुमने का मन भी बना सकते हैं किसी राधर ठीव के यहां आपका आना चाना हो सकता है किसी आप पार्टी में भी जा सकते हैं जोकि लोकल होगी और किसी की घर में भी होगी बच्चों के साथ अच्छा समय जरूर बिताईए उनको बहुत अच्छा लगेगा परवारी के महाल जो है काफी positive बना सकते हैं अगर आपना सहयोग देंगे बाकी के प्रेम सबंदों में साथ विक्ता रखना बहुत जरूरी है तो ये थे love life और बात करते हैं स्वास्ते के बारे में तो स्वास्ते में आज कैस और कब्ज की शिकायत आप में से कुछ लोगों को हो सकती है पानी जादा से जादा पीना चाहिए और specially गरम पानी जरूर पीजेगा सेहत में बाकी रोगों का सुधार होता नजर आएगा जो पहले से विमार थी रोगों से राहत मिल सकती है बस मौसमी बिमारियों से जावधान रहना होगा साथ में आज नसों में की चाब भी महसूस हो सकता है दर्द के शिकायत हो सकती है एकसरसाइस पर ध्यान दीजे तो दर्द चुठकियों में गायब भी हो सकती है चलिए वन्त में बात कर लेते हैं आज के विशेश उपाई के बारे भी तो आज का विशेश उपाई केहता है कि आज आपको गायतरी मंत्र का जो है जाब करना चाहिए साथ ही अगर आप जो है गाये को गुड़ वगरा खिलाते हैं तो उससे बहुत फाइदा होगा बड़ा हिसान सा उपाई है इसे आप जरूर कीजिएगा तो दोस्तो अगर आपको वीडियो अच्छे लगी हो तो लाइक करें शेर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना बिकूल भी ना भूलेगा धन्यवाद